एक्रेलिक पेंटिंग और वो भी पेपर पर, ये पॉसिबल भी है क्या? और अगर एक्रेलिक पेंटिंग canvas और पेपर दोनों पर कर सकते हैं तो बेटर कौन सा है? होल्ड ऑन होल्ड ऑन आज मैं इन्हीं सवालों का जवाब देने वाली हूँ, वो भी एक पेंटिंग नहीं, दो पेंटिंग बना के, एक पेपर पर और एक canvas पर। और एंड तक आपको पता चल ही जाएगा कि एक्रेलिक पेंटिंग के लिए पेपर बेस्ट है या canvas. तो फिर देर किस बात की, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहला आर्ट किस पे बनाए, चलो टॉस कर लेते हैं। हेड्स आया तो canvas, टेल आया तो पेपर, और ये है हेड्स। तो आज की पहली पेंटिंग हम बनाएँगे canvas पर। पर हाँ, अब डायरेक्टली पेपर वाले पेंटिंग पे जंप मत करना, क्योंकि मैं ढेरों टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ और अच्छे से भी सुनना। फिर बोलोगे कि प्रिया ने ये नहीं बताया, प्रिया ने वो नहीं बताया। तो सबसे पहला सवाल आता है कि अगर canvas पे पेंट करनी है तो canvas बोर्ड यूज करें या canvas पैड या स्ट्रेच canvas. सवाल तो सही है आपका, पर देखो यार, अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो यूज canvas पैड, क्योंकि वो आपको सबसे सस्ता पड़ेगा। बट अगर कोई प्रॉपर पेंटिंग बना रहे हो खुद के लिए या क्लाइंट के लिए तो you can use canvas board या स्ट्रेच canvas. बट इन सब के अलावा भी डिफरेंट बेसेस के अपने फायदे नुकसान है, जो मैंने एक्रेलिक पेंटिंग सीरीज में शेयर कर रखी है, तो मेक श्योर आप उसे देखो और वो देखने के बाद आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा बेस चुनना चाहिए। ओके, तो मेरे पास घर पे कई canvas बोर्ड्स पड़े हुए थे, तो मैं canvas बोर्ड यूज करने वाली हूँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जेसो अप्लाई करे या ना करे। पहले तो जिनको नहीं पता है, जेसो एक थिक पेस्ट है जो canvas पे लगाया जाता है ताकि canvas की सरफेस स्मूथ बन जाए और हम पेंटिंग बिल्कुल मक्खन की तरह कर पाए। इसे आप एक दूसरे एग्जाम्पल से भी समझ सकते हो। अगर आपने अपने घर में पेंट होते हुए देखा होगा तो उसमें पाया होगा कि नई दीवारों पे डायरेक्टली पेंट नहीं करते हैं। पहले दीवारों के सरफेस को स्मूथ करने और एक बेस रेडी करने के लिए उन पे अप्लाई की जाती है वॉल पुट्टी की एक लेयर, जिससे उसके ऊपर होने वाला पेंट खिल के आता है। जेसो का काम भी कुछ ऐसा ही है। जेसो ना सिर्फ canvas के सरफेस को स्मूथ करने में हेल्प करती है, बल्कि जेसो लगाने के बाद हमारे कलर्स खिल के आते हैं। हालांकि आजकल काफी सारे canvas ऑलरेडी प्राइम्ड आने लग गए हैं, विच मीन्स आपको जेसो लगाने की जरूरत नहीं है। और जेसो लगाने की आपको तब भी जरूरत नहीं है जब आप प्रैक्टिस के लिए पेंट कर रहे हो। सरफेस को स्मूथ करने के अलावा जेसो का एक बड़ा पर्पस होता है। कलर्स को डायरेक्टली canvas पे अप्लाई करने पे canvas आपका बहुत सारा कलर एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसकी वजह से जितने वाइब्रेंट कलर्स आने चाहिए उतने नहीं आते। इसलिए अप्लाइंग जेसो इज नेसेसरी ताकि आपके कलर्स खिल के आए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जेसो अप्लाई कैसे करना है और इसे कितनी बार अप्लाई करना होता है। अब ये डिपेंड करता है कि आपको अपना सरफेस कितना स्मूथ चाहिए, उस हिसाब से आप जेसो के मल्टीपल कोट अप्लाई कर सकते हो। बस ये ध्यान रखना कि जेसो का एक कोट जब सूख जाए तब नेक्स्ट कोट अप्लाई करना। तो मैंने यहाँ पर एक thick coat of gesso apply कर दिया है इस canvas पर और ड्राई होने के लिए रख दिया ओवरनाइट। वैसे तो जेसो काफी जल्दी सूख जाता है, बट आलस से कहाँ कोई बच पाया है, इसीलिए मैंने पेंटिंग नेक्स्ट डे स्टार्ट की। तो बेस हो गया है रेडी और नेक्स्ट स्टेप यानी कि पेंटिंग के प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करना है, जो कि है बैकग्राउंड पेंटिंग में जो भी कलर्स लगने वाले हैं वो पहले ही बना के रख लो, ताकि कलर्स को canvas पर ब्लेंड करने में कोई दिक्कत ना आए। तो बेस मैं एक ही कलर से बनाने वाली हूँ, जिससे हमारा काम बहुत आसान होने वाला है। मैंने white, green and brown colour को मिक्स करके एक बहुत ही म्यूटेड कलर बनाया है। अब कलर्स को अप्लाई करने से पहले हम canvas पर थोड़ा सा पानी स्प्रे करेंगे। canvas बोर्ड है तो आगे से और स्ट्रेच canvas है तो पीछे से। एंड then brush की हेल्प से इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। canvas को गीला करने से पेंट्स बहुत देर तक वेट रहेंगे, जिससे हमें ब्लेंडिंग में बहुत आसानी होगी। अब फाइव टू टेन सेकेंड्स तक वेट करना है और अब मैं पूरे बैकग्राउंड को इस कलर से फिल कर दूँगी। और हाँ कलर्स बनाते टाइम आते हैं दो प्रॉब्लम्स। फर्स्ट, अगर ज्यादा कलर्स बन गए तो, और सेकंड कि अगर कलर्स कम बन गए तो, और कितना कलर्स बनाना इनफ है। कलर्स को canvas के हिसाब से बनाना होता है। बड़ा canvas ज्यादा कलर्स, छोटा canvas कम कलर्स। बट इसका हिसाब आते आते आपको टाइम लगेगा। बट एक चीज मैं ये बोलना चाहती हूँ कि अगर कलर्स अच्छे खासे बने हुए हो तो आप कलर्स भर भर के यूज करते हो, जिससे आपको पेंट करने में भी दिक्कत नहीं आती और ना ही कलर्स ब्लेंड करने में। और अगर कलर्स कंजूसी से बनाए तो कलर्स जल्दी खत्म होंगे। जब जल्दी खत्म होंगे तो कलर्स फिर से बनाने पड़ेंगे और तब आप ये सोचोगे कि यार पानी लगा के ही काम चला ले क्या, पानी लगा के ही ब्लेंड कर लेते हैं, छोड़ो ना कौन कलर्स बनाएगा। खैर विथ प्रैक्टिस आपको ये समझ में आ जाएगा कि कितना कलर्स बनाना है। अब क्योंकि हमने canvas को गीला करके रखा था तो हमारा बेस लेयर अभी भी गीला है, जिसकी वजह से मैं नेक्स्ट कलर्स को आराम से यूज कर पा रही हूँ और इजीली मर्ज कर पा रही हूँ विदाउट ज्यादा मेहनत। अब मैं कुछ झाड़ पत्ते बनाने वाली हूँ, जिसके लिए अगेन मुझे जितने भी कलर्स लगने वाले हैं मैं उन कलर्स को पहले ही बना के रख लूंगी। वैसे ये कौन सा पेड़ है मुझे भी नहीं पता, but all I know is कि इसके लीव्स बड़े ब्यूटीफुल है। कलर्स पहले से बनाने का दूसरा फायदा देख रहे हो, इन नन्हे मुन्ने लीव्स पे आप तुरंत नेक्स्ट कलर्स ऐड कर सकते हो और ब्लेंड भी कर सकते हो। इनफैक्ट ब्रश में ही दो डिफरेंट कलर्स लोड करके स्ट्रोक लगा सकते हो। और देखो बिना ब्लेंडिंग किए भी ब्लेंडिंग वाला इफेक्ट आ रहा है। ओके नेक्स्ट मैं मास्किंग टेप का यूज करके विंडो पेन्स बना रही हूँ। यार ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स ना हमारा बहुत सारा टाइम सेव कर देते हैं। बस ये ध्यान रखना कि जब कलर्स ड्राई हो जाए तब ही टेप्स पील करना। अब मैं छोटे मोटे डिटेल्स और ऐड कर रही हूँ ताकि हमारी पेंटिंग और रियलिस्टिक लगे। और इसी के साथ हमारी पेंटिंग हो गई है कंप्लीट। हाय, इसे देख के तो कंबल में घुस के चाय पकौड़े खाने का मन कर रहा है, बट ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि नेक्स्ट पेंटिंग पेपर पे जो बनानी है। देखो मैं अगर अपने चाय पकौड़ों को त्याग रही हूँ तो आपको भी एक चीज त्यागनी होगी, आलस। अब जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो बढ़ते हैं हम दूसरी पेंटिंग की तरफ जो कि हम पेपर पे बनाने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि इज दिस इवन पॉसिबल कि एक्रेलिक पेंटिंग हम पेपर पे बनाए? हाँ क्यों नहीं, बस नॉर्मल पेपर नहीं, क्योंकि वो यूज किया तो पेपर गल जाएगा। एक्रेलिक पेंटिंग के लिए एक्रेलिक पेपर्स आते हैं, एक टेक्सचर्ड पेपर और एक स्मूथ पेपर। इसके अलावा एक्रेलिक पेंटिंग आप वाटर कलर पेपर या मिक्स मीडिया पेपर पे भी कर सकते हो। मैंने एक्रेलिक पेंटिंग टेक्सचर पेपर पे भी बनाई हुई है और मुझे इतना मजा नहीं आया क्योंकि आई प्रेफर स्मूथ बेस। अब इसमें कुछ गलत सही नहीं है, बट इट्स जस्ट that कि आप क्या प्रेफर करते हो। आप जितना ज्यादा पेंट करोगे आपका खुद का स्टाइल डेवलप होगा और उसके बाद आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा बेस पसंद है। अब क्योंकि आई वांट स्मूथ सरफेस, मैं यूज कर रही हूँ water colour hot press paper जिसका सरफेस बहुत स्मूथ है। जैसे ही पेपर पे पेंट करना शुरू करोगे एक सबसे बड़ा डिफरेंस देखोगे। जहाँ canvas पे जेसो लगाओ, उसको सुखाओ, पानी छिड़को कलर करने से पहले, वही पेपर पे मस्त मास्किंग टेप बॉर्डर्स के लिए लगा के चालू हो जाओ पेंटिंग करना। बट एक सेकेंड, यहाँ पे भी रूल सेम है, आपको बैकग्राउंड में जो भी कलर्स लगने वाले हैं आपको वो पहले ही बना के रखना है। मेरे बैकग्राउंड में बेसिकली तीन कलर्स होने वाले हैं जिसे मैं वन बाय वन पेंट करती जा रही हूँ। क्या आपने देखा वो लाइक पेंट कैसे मक्खन की तरह ग्लाइड हो रहा है। बट एक और चीज जो मैंने नोटिस की कि कलर्स पेपर पे बहुत जल्दी अब्सॉर्ब होते जा रहे हैं और ड्राई हो रहे हैं, जो कि canvas के केस में नहीं था। अब धीरे धीरे मैं कलर्स ऐड करती जा रही हूँ। इससे पहले कि कलर्स को मर्ज करने में दिक्कत आए, मैं ब्लेंड भी अभी ही करने की कोशिश करती हूँ। यार लेकिन पेपर पे एक फायदा है कि स्मूथ सरफेस होने की वजह से कलर्स इजीली ब्लेंड हो जा रहे हैं, प्रोवाइडेड कलर्स सूखे ना हो तो। ओके, तो हमारा बेस बनके रेडी हो गया है। अब मैं बनाने जा रही हूँ प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बारिश की बूंदे, जिसके लिए मैंने यूज किया है black plus green colour plus थोड़ा सा व्हाइट। यार रियलिस्टिक पेंटिंग बनाने का एक और ट्रिक बताऊं, अपनी पेंटिंग में ब्लैक कलर को डायरेक्टली कभी मत यूज करना। अब जैसे इन वाटर ड्रॉपलेट्स को ले लो, मैं चाहती तो ब्लैक कलर को यूज करके ये बना सकती थी, लेकिन जरा रियलिस्टिकली सोचो, अगर बैकग्राउंड ग्रीन कलर का है और उसमें शेडोज आ रही है तो ब्लैक कैसे होंगी? वो तो डार्क ग्रीन या ग्रीन प्लस ब्लैक कलर की होंगी ना। ओके, तो फाइनली ढेर सारे वाटर ड्रॉपलेट्स बनने के बाद हमारी पेंटिंग कुछ ऐसी दिखती है। भाई एक एक छोटी छोटी बूंदे भी क्लियरली दिख रही है इस स्मूथ सरफेस पे। आपको याद है ना कैसे वहाँ कुछ कुछ फाइन डिटेल्स दिख भी नहीं रही थी due to texture of the canvas. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ मैं हाईलाइट्स ऐड करूंगी। इसे एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको अलग से पेपर में दिखाती हूँ। सबसे पहले सारे ड्रॉपलेट्स के नीचे वाले पार्ट को व्हाइट कलर से हाईलाइट कर दो, which is step number one. Step two में डार्क कलर से ऊपर पेंट कर दो और स्टेप थ्री में मिड टोन अप्लाई कर दो बीच में, जिससे हर एक वाटर ड्रॉपलेट में रियलिस्टिक फीलिंग आएगी। वैसे मैंने पार्ट पार्ट में ये सारे स्टेप्स अप्लाई किए हैं, वरना इतने सारे वाटर ड्रॉपलेट्स में मिस होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। जो बहुत ही छोटू छोटू ड्रॉपलेट्स हैं उनमें इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है। उनमें से कुछ को तो ऐसे ही छोड़ दो और कुछ में सिर्फ हाईलाइट्स डाल दो। अब मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ एक कैंडल, ताकि हमारी पेंटिंग में और चार चांद लग जाए। अब इसमें लाइट का रिफ्लेक्शन भी ऐड कर देते हैं, जिससे कि समझ आए कि कैंडल ग्लास के पास रखी हुई है। अब फाइनली बारी है मास्किंग टेप को निकालने की। भाई इनको निकालना भी बड़ा ट्रिकी है, कभी कभी टेप के साथ पेपर भी निकल जाता है। और मेरे साथ भी यही हुआ। चलो कोई ना, पेपर हल्का सा पील हुआ है बट पेंटिंग बिल्कुल सही है। और ये पेंटिंग जब फ्रेम में लगेगी ना तो पील हुआ पेपर भी नहीं दिखेगा। और इसी के साथ हमारी एक्रेलिक पेंटिंग ऑन पेपर भी रेडी है। बट क्या आपको कुछ याद रहा? क्या नहीं? मुझे पता था, इसीलिए let me summarise all the points here. और चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने पास भी रख सकते हो। अब देखो, canvas या तो प्राइम मिलेगा या नॉन प्राइम। नॉन प्राइम्ड है मतलब यूज करना पड़ेगा जेसो, जो हेल्प करता है आपके canvas का सरफेस स्मूथ बनाने में। वहीं पेपर के केस में आपको जेसो यूज करने की जरूरत नहीं है, पर आप प्लेन पेपर भी यूज नहीं कर सकते क्योंकि वो गल जाएगा। तो आपको यूज करना होगा स्पेशल टाइप का पेपर, जैसे कि acrylic paper, water colour paper या फिर mixed media paper. Next point है वाइब्रेंसी का। अब क्योंकि canvas में हम यूज करते हैं जेसो, जिसकी वजह से कलर्स canvas में अब्सॉर्ब नहीं होते और कलर्स ज्यादा वाइब्रेंट दिखते हैं। लेकिन पेपर पे जेसो यूज ना होने की वजह से कलर्स पेपर में अब्सॉर्ब ज्यादा होगा और पेंटिंग उतनी वाइब्रेंट नहीं दिखेगी। नेक्स्ट पॉइंट है ब्लेंडिंग का। canvas पे पानी स्प्रे करके हम बेस को ज्यादा टाइम तक गीला रख सकते हैं, जिससे कलर ज्यादा देर तक वेट रहते हैं और ब्लेंडिंग बहुत इजी हो जाती है। वहीं पेपर के केस में हम पानी यूज़ करते नहीं, इसलिए हमारे कलर्स जल्दी सूखते हैं, जिससे ब्लेंडिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट बात करते हैं डिटेल्स की। अब वैसे तो canvas पे पेंट करने का अपना ही मज़ा है, लेकिन canvas के टेक्सचर की वजह से उस पर फाइन डिटेल्स पेंट करना थोड़ा मुश्किल है। वही स्मूथ सरफेस के पेपर के केस में छोटी छोटी डिटेल्स भी आप आसानी से पेंट कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं यूज़ ऑफ़ मास्किंग टेप। जब एक बार पेंटिंग बन जाए और बारी आए मास्किंग टेप को निकालने की, तो जहाँ canvas पे मास्किंग टेप निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वही पेपर पे हमेशा खतरा होता है कि मास्किंग टेप की वजह से पेपर खराब होने का। नेक्स्ट बात करते हैं इनके साइज़, लाइफ और पोर्टेबिलिटी के बारे में। जहाँ canvas के बड़े से बड़े साइज़ मिल जाते हैं, वही पेपर पे बड़ा साइज़ मिलना बहुत मुश्किल है। canvas की लाइफ कंपेरेटिवली पेपर से ज़्यादा होती है। और बात करें अगर पोर्टेबिलिटी की, तो पेपर को कैरी करना बहुत आसान है, एज ये लेस स्पेस और लेस वेट का होता है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रोफेशनल परसेप्शन के बारे में। कुछ क्लाइंट और आर्टिस्ट पेपर पे बनाए हुए पेंटिंग को ज़्यादा वैल्यू नहीं करते, जिसकी वजह से वो canvas को ज़्यादा प्रेफर करते हैं और canvas पे बनाई गई पेंटिंग ज़्यादा वैल्यूएबल मानी जाती है। देखो, मैंने दोनों पे पेंट करके बता दिया है, दोनों के फ़ायदे नुकसान बता दिए हैं। अब आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा बेस अच्छा लगता है। अगर ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करो यार ये वीडियो को, और जा कहाँ रहे हो, आए हो तो ये वीडियो भी तो देखो।